Hello guys, we started a new topic, virus, viroids, prions and lichens. मैं आप लोगों को बता दूं ये चैप्टर सेकंड के ही टॉपिक हैं वायरस। इसमें बहुत ही शॉर्ट में इसके बारे में बताया गया है, बट मैंने कुछ ट्राई किया इसे थोड़ा सा लेंदी करने के लिए और आपको थोड़ा सा न्यू इसके बारे में आइडिया देने के लिए। और चलो स्टार्ट करते हैं virus, viroids and lichen. Let's start. In the five kingdom, ये जो है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में क्या हुआ कि इसको जो है क्लासिफाइड ही नहीं किया है विटकर जी ने। इसी के बारे में बताया गया कि जो विटकर जी का क्लासिफिकेशन है इसमें काफी चीजें उन्होंने क्या कहती है अवॉइड कर दिया है, जैसे वायरस को अवॉइड कर दिया है, वायरवाइड्स को अवॉइड कर दिया है, prions को भी अवॉइड कर दिया है। तो ये जो फाइव किंगडम क्लास है फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्लियर हो जाते हैं, क्योंकि ये जो है ये एग्जाम्स में पूछे गए हैं, जैसे नीट्स हुआ, सी यू सेट हुआ, इसमें सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं कि जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है उसमें कौन से टॉपिक्स जो हैं उन्होंने नहीं डिफाइन किए हैं। तो उन्होंने वायरस के बारे में कोई डिफाइन नहीं दिया। अगर वायरस ना आए तो वायरवाइड्स आ जाए तो उस वो भी क्लियर राइट होगा, prions आ जाए वो भी राइट होगा। Okay, let's start. Virus is a connective link between living and non living. ये तो आप लोग जानते हो वायरस जो होता है वो जब नॉन लिविंग में होता है, मतलब जब इन्वायरमेंट में होता है तो वो बिहेव करता है as like non living, but जैसे ही वो होस्ट के अंदर इंटर करता है वो एक्टिव हो जाता है और बिहेव करता है as like living. That's why we can say that virus is a connective link between living and non living. Virus are non cellular, इसमें कोई भी सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं पाई जाती है। इंटर क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर, इस, इसमें जो इंटर जो प्रोटीन्स की कवर होती है जैसे क्रिस्टल लाइक स्ट्रक्चर बनाता है। That's why we can say that inner जो लेयर होती है इसकी क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर फॉर्म करती है। On they once they infect a cell, अगर वो एक बार किसी सेल को इन्फेक्ट करती है they take over the machinery of the host cell and replicate themselves killing the host. ये क्या करता है, जितनी भी मशीनरी होती है होस्ट सेल की, we can say digestive system, respiratory system या किसी भी पार्ट को क्या करता है, उससे क्या करता है अपनी फीडिंग लेता है और धीरे धीरे करके क्या करता है होस्ट की जो बॉडी होती है उसको किल कर देता है। The name virus, virus means venous, virus का मतलब ही होता है venous and or we can say the poison, poisonous fluids. ये this name is given by Dmitri Ivanovsky in 1892 and recognized the certain microbes in the uh, mosaic disease in tobacco. आगे हम लोग पढ़ेंगे टीएमबी वायरस। इन्होंने क्या किया था, टीएमबी के ऊपर ही इन्होंने क्या मोज़ेक डिजीज देखा था टोबैको में, और these are found to be smaller. इन्होंने बहुत ही स्मॉल साइज में उसको डिस्कवर किया था। इसके बाद आ जाते हैं एमबी। आप लोग ये जितने भी डिस्कवरर हैं इनका नाम थोड़ा सा ध्यान से अटेंशन दीजिएगा, क्योंकि ये जो हैं ये नीट्स के एग्जाम में और सी यू सेट के एग्जाम में और अदर्स एग्जाम में भी पूछे गए हैं, तो आप लोग इस पर थोड़ा सा अपना अटेंशन ज़्यादा दीजिएगा। सेकंड आ जाते हैं M B M W sorry M W Benjanik 1898 demonstrate that extract of the infected plant of the tobacco could be cause infection of the healthy plant. इन्होंने क्या किया था, एक जो जिस प्लांट्स में डिजीज हुई थी, जैसे टोबैको की किसी प्लांट्स में हम कह देते हैं, ये ले लेते हैं ये टोबैको का कोई प्लांट है, ओके, ये अनहेल्दी प्लांट है, अगर इस ये इन्फेक्टेड है और इसका जो जो इन्फेक्टेड पार्ट है या कोई भी पार्ट हम किसी हेल्दी प्लांट्स में इंसर्ट कराते हैं तो वो भी प्लांट्स को क्या करता है, ये डिजीज कर देता है, यानी इन्फेक्ट कर देता है। ओके, ये इन्होंने डिस्कवर किया था एम बी बेंजनिक ने, M W Benjanik. M W Stanley, M W Stanley 1935 so that virus could be crystallized and crystal consist of largely protein. मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि वायरस जो होता है कि इनका जो प्रोटीन का स्ट्रक्चर फॉर्म करता है एज लाइक क्रिस्टल फॉर्म करता है। That's why we can say the virus inner structure is as like the crystal form. और इससे जो है सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों को बताया था W M Stanley 1935। Virus are obligate parasite. Why we can say the virus is the obligate parasite? Obligate parasite parasite उन्हें कहा जाता है जो कि होलो पैरासिटिक होते हैं। होलो पैरासिटिक, अब आप लोग सोच रहे हो होलो होलो पैरासिटिक क्या होता है, जिनकी क्या कहते हैं लाइफ साइकिल क्या कहते हैं एक होस्ट में कंप्लीट नहीं होती। ये क्या करते हैं अपनी लाइफ, ऑब्लिगेट पैरासाइट वो होते हैं जिनकी लाइफ साइकिल एक होस्ट में कंप्लीट नहीं होती, इन्हें अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए एक अदर होस्ट की भी जरूरत होती है। Okay, that's why we can say the virus is the obligate parasite. In addition to the protein, virus also contain genetic material. इसमें जेनेटिक मटेरियल भी आइदर आरएनए आइदर डीएनए, इन दोनों में से कोई एक ही होगा, दोनों नहीं होगा। ओके, अब virus is a nucleo nucleic pro nucleoprotein and genetic material is infected. इनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है और न्यूक्लिक प्रोटीन होता है वो इन्फेक्ट वही इन्फेक्शन काज करता है। In general the virus that infect plant have a single standard RNA. Mostly जो प्लांट्स के प्लांट्स को इन्फेक्ट करते हैं वो सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होते हैं और जो एनिमल्स को करते हैं वो डबल स्टैंडर्ड आरएनए भी हो सकते हैं। ओके, ये बहुत ज्यादा हो गया, डबल स्टैंडर्ड आरएनए भी हो सकते हैं। ओके, ये रहा, ये सिंगल स्टैंडर्ड और ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए और डीएनए भी हो सकते हैं। Protein coating covering is called as capsid. इसमें जो होता है एक प्रोटीन की कवरिंग पाई जाती है ऐसे कुछ करके क्रिस्टल नुमा, जो आप मैंने स्टार्टिंग में आप लोग पढ़ते आ रहे हो कि क्रिस्टल के फॉर्म में होता है, वो प्रोटीन कवरिंग पाई जाती है जिसे क्या कहते हैं कैप्सिड कहते हैं। और ये कैप्सिड जो होता है बहुत सारे कैप्सोमियर से मिलकर बना होता है। ये मैं इस, इस तरह बता दे रही हूँ, बट आप लोग जानते रहो कि आगे है ये मिलेगा कि ये जो कैप्सिड होता है ये कैप्सोमियर से मिलकर बना होता है। Capable of the reproducing only when the inside the host. ये, ये क्या करता है ओनली भाई, क्योंकि ये इन्वायरमेंट में रहेगा तो ये तो नॉन लिविंग एक्टिविटी परफॉर्म करेगा ना, जैसे ही ये होस्ट की बॉडी में इंटर करेगा तभी ये एक्टिव होगा। तो that's why we can say that it capable of reproducing only the host cell. Host cell के बॉडी में इंटर करते ही ये रेप्लिकेशन स्टार्ट कर देता है और ये रेप्लिकेट होता है। Okay, they do not conduct any metabolic metabolism on their own. इन्हें क्या जरूरत है ऑन their own, जैसा कि आप लोग स्टार्टिंग में ही समझ गए होंगे, आइडिया लग गया होगा, इन्हें खुद मेटाबॉलिज्म की जरूरत ही नहीं, क्योंकि ये जब स्टार्टिंग में बोल दिया गया ये मशीनरी होस्ट से क्या करते हैं अपनी फीडिंग लेते हैं, अपनी जो भी इन्हें जरूरत होती है ये होस्ट बॉडी से अपना ले लेते हैं, यानी उनसे ही उनकी बॉडी की पूरी तरीके डिक्लाइन कर देते हैं धीरे धीरे। That's why we can, we can say that they do not want to the metabolic activity. Okay, next, Epstein Barr virus cause infection mononucleosis. जो एप्टन बार वायरस होता है ये जो होता है ये काज करता है मोनोन्यूक्लियोसिस में इन्फेक्शन काज करता है। आ, अब आप लोग सोचे होंगे एप्टन बार क्या होता है। ये जो होता है एप्टन बार होता है, इसे हम लोग कह सकते हैं ये गामा हाइपर वायरस भी कहते हैं इसको, ह्यूमन का ह्यूमन गामा हाइपर वायरस भी कहते हैं। ये एक हाइपर वायरस फैमिली से बिलोंग करता है। ओके, और ये डबल स्टैंडर्ड होता है, इसका जो डीएनए होता है वो डबल स्टैंडर्ड होता है। और ये इन मोनोन्यूक्लियोसिस यानी ये कहते हैं साइटोमाइग्लोसिस वायरस काज करता है, ये साइटोप्लाज्म पे इफेक्ट करता है ह्यूमंस की।
और इसका जो इसमें जो तो ब्लड टेस्ट होता है, ब्लड टेस्ट के बाद एंटीबॉडीज वगैरह इंसर्ट कराई जाती हैं और इसका अभी तक मुझे नहीं लगता कोई अभी इसका इलाज नहीं है, बस थोड़े बहुत है। इसमें न्यूक्लियोसाइड्स वगैरह 162 कैप्सोमियर इंसर्ट कराए जाते हैं। उसको आप लोगों को बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं, बस इतना जानते रहो कि एप्स्टीन बार वायरस अगर आ गया तो इतना वो इन्फेक्ट ह्यूमंस की बॉडी में इन्फेक्ट करता है मोनोन्यूक्लियोसिस स्टेज में। और human human immuno virus human immuno virus H I V जो होता है, एच आई वी, इसे अगर इसका शॉर्ट फॉर्म होता है E B virus, E B, E B V virus, V V, अगर ये आ गया तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, इसे ही मोनो, ये ही है जो कि मोनोन्यूक्लियोसिस कॉज करता है। इसमें कोई अगर इसमें पूछा गया कितने कैप्सोमियर्स होते हैं, 162 कैप्सोमियर्स होते हैं। ओके, तो ये जो होता है ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस जो होता है ये एड्स काज करता है। और इसके बाद human papilloma virus HPV cause करता है एचपीवी इन्फेक्शन सर्वाइकल्स में, डायप्लेजिया, डायप्लेसिया में। अब डायप्लेसिया आप लोग में से काफी लोगों को नहीं मालूम होगा और काफी लोगों को डायप्लेसिया के बारे में मालूम होगा। तो डायप्लेसिया क्या होता है? डायप्लेसिया जो होता है कि ये एक टाइप का कैंसर टाइप में होता है। जैसे आप लोग देखते हो कि बॉडी में एक आ, एक एक अजीब सा एबनॉर्मल सेल्स डिवीजन होते लगते हैं और ये क्या कहता है, ऐसे बॉडी में हुप्स लाइक बन जाते हैं। हमें लगता है कि ये कैंसर कैंसर सेल्स है, बट ये कैंसर सेल्स नहीं होती हैं, ये माइल्ड क्या मॉडरेट हो जाती हैं सेल्स और एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाती है बॉडी में, टिश्यूज में। ओके, उसी को हम डायप्सिया कहते हैं। जेनाइटल वार्ट्स और सर्वाइकल कैंसर भी काज करता है HPV. Okay, influenza virus, influenza virus किसके H one H one N one की वजह से होता है और ये फ्लू होता है। बहुत ही ज़्यादा बीच में आया था इन्फ्लुएंजा, बहुत ज़्यादा कुछ एरियाज में स्प्रेड हो रहा है और फिर इसका मुझे लग रहा है काज हुआ क्योंकि काफ़ी हैंड्स वगैरह पे इफेक्ट हुआ था जो कि ह्यूमंस में ट्रांसफर हो रहा था। Respiratory syncytial virus, respiratory syncytial virus जो रिस्पायरेटरी सिनिक्सियल से ही हम लोगों को आइडिया लग जा रहा होगा कि ये जो होता है लोअर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट पे इन्फेक्ट करता है। बच्चों में कभी-कभी देखो बहुत ज्यादा क्या होती है, खांसी वगैरह आती है, उन्हें रिस्पायरेशन में प्रॉब्लम्स होती है। तो ये कभी कभी वायरस क्या होते हैं, रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट जो होते हैं हमारे, उन पर इन्फेक्शन काज करता है। और मोस्टली ये देखा जाता है चाइल्ड में ही देखा जाता है। राइनो वायरस, राइनो वायरस इस समय आप लोग उससे बहुत ज्यादा इफेक्ट हो गए थे राइनो वायरस से, से। और ये क्या हुआ था, अपना विकराल रूप दिखाया था इसने, विकराल कह सकते हैं, विकराल रूप दिखाया था, क्योंकि ये इसने क्या किया था, कोरोना में बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा स्प्रेड हुआ था। कोरोना टाइम में आप लोग देखोगे जुकाम हुआ, सर्दी हुई या कोल्ड हुआ, थोड़ा सा भी कोल्ड होता था तो हम लोग सबसे पहले ही जाते थे, क्या करते, कोरोना ही टेस्ट कराने जाते थे। That's why we can say rhino virus are common cold disease. अभी तक की कोल्ड की कोई भी पर, पर्टिकुलर मेडिसिन नहीं आई है। Rota virus, rota virus, entero virus and noro virus cause the viral gastroenteritis. ये जो होता है हमारे स्टमक में प्रॉब्लम्स काज करते हैं। कौन कौन से? रोटा वायरस, इंटीरो वायरस, नोरो वायरस। ये क्या करते हैं, गैस्ट्रो प्रॉब्लम्स में गैस्ट्रो इंटीरीज काज करते हैं। इसके बाद आता है varicella zoster virus cause the the single chick pox, chicken pox. Varicella आप लोगों ने पढ़ा होगा, ये काफी जगह पे आता है, काफी एग्जाम में भी पूछा गया कि चिकन पॉक्स डिजीज किस वायरस के कारण कॉज होता है, तो आप लोग जानते होंगे कि वेरिसेला जोस्टर जो होता है वो चिकन पॉक्स डिजीज काज करता है। ये न्यू होगा West Nile virus, West Nile virus, West Nile virus जो होता है मोस्टली वेस्ट से ही आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि वेस्ट नील वायरस ये मोस्टली वेस्टर्न साइड में होता है। और ये, ये जो होता है जीका वायरस जैसे हो गया, डेंगू हो गया, इन्हीं सब के एक मिक्सचर होता है, एक मेंबर होता है, जैसे फ्लेबिडी, उसी का ये मेंबर है वेस्ट नील वायरस। और ये जो होता है ये सिंगल स्टैंडर्ड होता है, आरएनए होते हैं। ओके, ये और ये मॉस्किटो बाइट से स्प्रेड होते हैं मोस्टली। ओके, नेक्स्ट आ जाते हैं चिकन पॉक्स। अभी अभी हम लोगों ने चिकन पॉक्स के बारे में पढ़ा कि चिकन पॉक्स किससे काज होता है, और जॉस, इसके बाद आप लोगों में से काफी लोगों को ये क्लियर हो गया होगा कि चिकन पॉक्स किस वजह से काज होता है। वेरिसेला जॉस्टर जो होता है उसी से चिकन पॉक्स डिजीज काज होता है। ओके, फ्लू इन्फ्लुएंजा के बारे में पढ़ा। इसके बाद फिर हम आ जाते हैं हार्प्स क्या होता है। ओके, हर्प्स जो होता है ये, इसको हम शॉर्ट में कह सकते हैं H S V, S V, herpes simplex virus. Herpes simplex virus जो होता है ये माउथ, माउथ और जेनाइटल ऑर्गन्स में बहुत ज्यादा कॉज करता है, कंटेजियस होता है। और ये जो, और ये जो माउथ का डिजीज होता है और ये, और ये आप लोगों को ये सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है। मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया ये माउथ और जेनाइटल डिजीज होती है तो ये सेक्सुअली ही ट्रांसमिट होगी। ओके, एड्स के बारे में आप लोग खुद अपनी राय देंगे, मैं आप लोगों के कमेंट देखूँगी कितने लोगों ने कमेंट यहाँ पे किया है। ओके, एचपीवी वायरस के बारे में मैंने अभी अभी पढ़ा, इन्फेक्टियस मोनोन्यूक्लियस के बारे में भी पढ़ा, मम्प्स, मीजल्स और रूबेला वायरस के बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं। Mumps rubella virus, I think mumps के बारे में हम लोगों ने नहीं पढ़ा इस, इस टॉपिक के, इस टॉपिक के बारे में। मम तो, मम्स जो होता है इसे पैरोटिस्टिस भी कहते हैं। ओके, ये जो होता है सलाइवा के थ्रू ट्रांसफर होता है इन के द्वारा, ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ये क्या होता है, ट्रांसफर होता है, मम्स जो होता है। और ये पैरामिक्सो वायरस फैमिली से बिलोंग करता है और ये पर्टिकुलरली बच्चों में ज्यादा देखा जाता है मम्स जो होते हैं। और इसमें क्या होता है, बहुत ज्यादा सलाइविक ग्लैंड को इन्फेक्ट करता है और इसमें क्या होता है, माउथ पेन होता है और ये फीवर भी हो जाता है, हेडेक भी हो जाता है। यही सारे जो होते हैं ये क्या कहते हैं, सिम्टम्स दिखते हैं। मीजल्स में क्या होता है, मीजल्स में मीजल्स जो होता है ये जो, ये भी एक वायरल इन्फेक्शन है, ये भी बच्चों में ही कॉज होता है सेम वैसे ही। और ये, ये जो होता है इलनेस कॉज करता है, बहुत ज्यादा थकान होती है ऐसा, और कफ, कफ होता है, फीवर हो जाता है, बॉडी, बॉडी बहुत ज्यादा रिस्पायरेटरी इलनेस भी काज होती है ये। और ये जो मम्प्स होता है, मीजल्स होता है, इसके कारण जो आप लोगों ने देखा भी होगा अपने आसपास घर में, इसका आ, क्या करते हैं, घर में नीम की पत्तियाँ लगा देते हैं जब भी मीजल्स आते हैं। लोग कहते हैं कि इससे ठीक हो जाए, बट ऐसा कुछ नहीं होता, उसके लिए ट्रीटमेंट देनी पड़ती है काफी कुछ, क्योंकि जो ये मीजल्स होता है काफी हद, हद तक ये जो हमारी एजोटाबैक्टर है, नीम की पत्ती है, ये, ये जो होती है एंटीवायरल होती है। That's why we are spread over the, the bed ये azota. Okay, azota is the neem scientific name.
और ये रुबेला जो होती है पूरी बॉडी पे रेडनेस रेडनेस काज कर देती है। We can say the German measles, इन्हें जर्मन मीजल्स कह सकते हैं। ओके, ये भी सेम वही मीजल्स की तरह होती है और ये पूरी बॉडी में रेडनेस आप लोगों ने देखा होगा कभी, काफी लोगों को ये बहुत ही ज्यादा कंटेजियस होती है। ओके, नेक्स्ट आ जाते हैं सिंगला, सिंगल्स। सिंगल जो होती है हर्पेस जोस्टर से इसे कह सकते हैं। और ये जो होती है चिकन पॉक्स के वायरस की से काज होती है। और ये क्या करता है, ये थोड़ा सा उसका और ज्यादा इन्फेक्टियस रूप होता है और ये बॉडी में बहुत ही ज्यादा पेन क्रिएट करने लगता है, पेन और रस होने लगता है, बहुत ही ज्यादा जगह जगह पे खुजली होने लगती है बॉडी में। ओके, नेक्स्ट आ जाते हैं। इसका मैंने आप लोगों ने को बताया, इसका नाम एक और है हर्पस जोस्टर। एक second, H E R P E S, आप लोग लिख लीजिएगा क्योंकि इसमें मेरे में अभी राइटिंग पैड ठीक से वर्क नहीं कर रहा। Zoster, J O S T E R, herpes zoster. मैं फिर से रिपीट कर, H E R P S R zoster, G O S T E Z O S. इसके बाद वायरल गैस्ट्रोइंटिटीज इस, स्टमक इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लू जैसे काज करता है। मैंने प्रीवियस वाले जो स्लाइड थी मैं उसमें बता चुकी हूँ गैस्ट्रोइंटिटीज किस कारण से होती है। Virus hepatitis, virus meningitis, virus pneumonial, ये सारे आप लोग पढ़ चुके हैं, नॉर्मल आप लाइफ में सुनते रहते हो नाम। हेपेटाइटिस, वायरल, वायरल मेनिंजाइटिस जो होता है माइंड में बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है। निमोनिया, वायरल निमोनिया बहुत ही ज्यादा काज होता है। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारा बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वायरस होता है। ये वायरस होके क्या करता है, ये bacterial virus are bacteriophage are usually double standard virus होता है। ये जो होता है वायरस, ये बैक्टीरिया, ये क्या कहता है, ये डबल स्टैंडर्ड होता है। और ये एक ऐसा वायरस है जो कि हमारे जो गंगा, गंगा जी का जल होता है जिसे कहते हैं, बहुत ही ज़्यादा शुद्ध होता है, उसमें किसी भी तरीके की हार्म्स नहीं होते, वो बहुत मतलब शुद्ध दे रहता है और उसमें कभी कीड़े नहीं पड़ते, इन्फेक्शन नहीं होता उस वायरस उससे। क्योंकि ये जो बैक्टीरियोफेज वायरस होता है ना, ये बैक्टीरिया सेल को ही क्या करता है, इन्फेक्ट करता है, बैक्टीरिया को ही किल करने का वर्क करता है। ये अपने सर्वाइवल के लिए बैक्टीरिया को चूज करता है, जैसा कि नाम से ही क्लियर होता है, bacteriophage, bacteriophage, bacteria as a host. Okay, bacterial bacterial virus are bacteriophage are usually double standard. इसको आप लोग ध्यान से देखते चलिएगा ये, क्योंकि ये डबल स्टैंडर्ड वायरस होता है।
अब बैक्टीरियोफेज का स्ट्रक्चर कुछ यूँ करके होता है, crystalline structure we can say as like crystal. Okay, this is the head and then collar, then this type of collar के बाद sheath like structure, sheath like structure, then base plates, base plates उसकी ऐसी काफी होती हैं बेस प्लेट्स, ये, ये, और ये जो होता है इसी में क्या होता है, उसका जो डीएनए होता है इसी में रहता है। ओके, इसके इस पार्ट में, किसमें, हेड पोर्शन में। ओके, आ जाते हैं बैक्टीरियोफेज। ये डबल स्टैंडर्ड इसमें डीएनए पाया जाता है। Protein coat is called as capsid, इसमें प्रोटीन की कवरिंग पाई जाती है जिसे कैप्सिड बोलते हैं। Okay, capsid is made up of small sub units called as capsomere. ये जो कैप्सिड होते हैं ये छोटे छोटे सब यूनिट से मिलकर बने, तो जिसे कैप्सोमियर्स कहते हैं। Capsomere protect the nucleic acid. मैंने बोला था स्टार्टिंग में ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए है और ये जो कैप्सिड होता है और ये, अ, कैप्सिड जो होता है सब यूनिट से मिलकर कैप्सोमियर, और कैप्सोमियर क्या करती है, ये प्रोटे-, प्रोटेक्ट करती है किसे, ये वायरस के न्यूक्लिक एसिड को प्रोटेक्ट करने का वो कार्य करती है। Capsomeres are arranged helically are polygonal geometry, ये पॉलीगोनल होता है या हेलिकल होता है। Okay, bacteriophage are also known as phage are virus that infect and replicate only in bacterial cell. मैंने स्टार्टिंग में ही इसे बता दिया था कि ये बैक्टीरियल सेल में ही क्या करता है, रेप्लिकेट करता है। आप एज अ होस्ट किसे चूज करता है, बैक्टीरिया को ही ये चूज करता है, जिससे कि यहाँ पे भी आप लोग क्लियर हो जाइए। They are ubiquitous in environment. क्या कहता है ये जो है ओबिक्यूटियस है इन्वायरमेंट को लेकर, इन्वायरमेंट के प्रति बहुत, अम, अ, इन्वायरमेंट में प्रेजेंट होता है, एज स्प्रेड होता है, यूनिवर्सल होता है, we can say. Okay, everywhere we can say, इसका मतलब होता है एवरीवेयर, और we can say specially are the omni, omnipresent, okay, in environment and recognize the most abundant of biological agent on the earth. Okay, they are extremely diverse in size, morphology and genomic organization.
हैं। ये इसका फिगर है, मैंने उस नेक्स्ट प्रीवियस स्लाइड में बनाया था बट क्लियर नहीं था, इसमें आप लोग देख सकते हो। ये इसका हेड है जो कि हेक्सागोनल होता है या पॉलीगोनल होता है। ये कैप्सिड होता है, कैप्सिड हेड होता है। इस कैप्सिड हेड जो होता है ये कैप्सोमियर से मिलकर बना होता है। और कैप्सोमियर जो होते हैं, कैप्सोमियर किसे प्रोटेक्ट करते हैं, इसके न्यूक्लिक एसिड पार्ट को क्या करते हैं, कैप्सोमियर प्रोटेक्ट करते हैं। और ये कॉलर पार्ट है, इसका कॉलर पार्ट है, ये सीथ है, ये बेस प्लेट है जिसके थ्रू ये क्या करता है, अपने होस्ट बॉडी से क्या करता है, एडहेसिव हो जाता है। ओके, ये स्पाइक्स जो होता है उसकी बॉडी में क्या करता है, स्प्रेड पिंच करता है। इसके बाद क्या कर, वो, उसकी जो फूड्स मटेरियल होता है इसे जो चाहिए वो ले लेता है। ओके, ये टेल फाइबर होते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं। <laughs> मैंने आप लोगों को बताया कि बैक्टीरियोफेज कैसे कैसे बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। We can say that first आ गया bacteriophage binds to the bacterium. ये जो बैक्टीरियोफेज है आप लोगों को दिख रहा होगा, ये स्माइल करता हुआ, और ये बैक्टीरिया बेचारा थोड़ा सा सैडी सैडी फेस है इसका, बट ये ये खुश नहीं है क्योंकि इसके ऊपर वायरस जो है इन्फेक्ट कर चुका है। ये जब वायरस इन्फेक्ट करता है फिर इसके जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसमें क्या करता है, अपना जेनेटिक मटेरियल मल्टी मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट कर देता है। जैसे ही इंसर्ट होता है इसकी बॉडी से वैसे ही ये मल्टीप्लिकेशन वायरस की यही इंपॉर्टेंस है कि वो जैसे ही होस्ट की बॉडी में इंसर्ट होता है first of all they starting to multiply. वो कहते हैं ना जिसकी जनसंख्या बढ़ेगी वही आगे बढ़ेगा, तो वही इसकी हाल होता है कि ये क्या कहते हैं जनसंख्या बढ़ाने वाला काम कर रहा है। ऐसा नहीं है <laughs> नहीं तो सोचो कि जनसंख्या बढ़ाने से लोग आगे बढ़ते हैं। वायरस की बात कर रहे हैं यहाँ पे। Genetic materials, okay, bacteriophage multiply inside the bacterium. Okay, bacteriophage जो होता है ये मल्टीप्लाई कर देता है, मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करता है इनसाइड द बैक्टीरियम में। नेक्स्ट आ जाती है धीरे धीरे क्या करता है, बैक्टीरियल जो सेल होती है उसकी पूरी तरीके से डिसरप्ट कर देती है, और ये फॉर्म मल्टीप्लिकेशन से क्या करता है, बहुत सारे न्यू बैक्टीरिया फेज फॉर्म कर देते हैं। और धीरे धीरे क्या करते हैं, ये बैक्टीरियोफेज को पूरी तरीके, सॉरी बैक्टीरियल सेल को पूरी तरीके से डिसरप्ट करते हैं, तो bacterial cell and the bacteriophage live together in nature. और ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि क्रिएट कर देता है कि ये दोनों एक दूसरे के क्या कहते हैं, एक दूसरे के साथ नेचर में सर्वाइव करते हैं धीरे धीरे, कभी वो उसका किल करता है कभी वो उसको। Viroids, viroids के बारे में आ जाते हैं। Viroids क्या होते हैं?
ओके, viroids क्या होते हैं? In 1971 T O Diener discover a new infectious agents that are smaller than the virus and cause the potato spindle tuber disease. एक टी आर डाइनर नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया था, डिस्कवर किया था, एक सेकंड रुक जाइए, उन्होंने क्या किया था, डिस्कवर किया था viroids को, जो कि उन्होंने देखा कि एक, अ, पोटैटो, अ, पोटैटो आप लोग सभी लोग देखते हो, जिसे कहते हैं पोटैटो किसी भी सब्जी में डाल दो चलती है। आलू में उन्होंने एक स्पिंडल फाइबर डिज-, अ, डिजीज देखा था कि उसमें बार-बार स्पिंडल टाइप में एक डिजीज काज कर रहा है, जो, जो, अ, जिसका जो उसका इन्फेक्टियस एजेंट है जो वो क्या है, वायरस से भी स्मॉल है। ओके, इसलिए उन्होंने इसका नाम दिया था viroids. It was found to be free RNA. इसका जो उन्होंने देखा, इसका जो आरएनए था वो फ्री था। It lack the protein coat, और प्रोटीन कोट भी इसमें नहीं थी। It found the virus, hence the name the viroids. ये एज लाइक वायरस था, बट ये वायरस नहीं था क्योंकि इसमें प्रोटीन कोट भी नहीं थी और इसका आरएनए जो था फ्रीली ऐसे सर्वाइव कर रहा था। That's why they call, they name that viroids. The RNA of the viroids was low molecular weight. जो आरएनए है इसका वो लो मॉलिकुलर वेट का होता है। नेक्स्ट आ जाते हैं prions. Prions जो है Kuru won a Nobel Prize for the Goodesake in seven, in 1976 and indirectly as discovered prions Stanley B Prusiner in 1997. इन्होंने क्या किया था, इसे इनडायरेक्टली क्या किया, डिस्कवर कर दिया था और इसी के डिस्कवरी के लिए, prions की डिस्कवरी के लिए क्रूवॉन को नोबेल प्राइज दिया गया था। और इसको पूरी तरीके से डिफाइन स्टैनले बी प्रूसनर ने 1997 ने की, में किया था। Okay, in the model medicine certain infectious neurological disease है। ये जो prions होता है मोस्टली न्यूरोलॉजिकल डिजीजेस काज करता है। ओके, इनमें, अ, मॉडर्न जो मेडिसिन है इसमें क्या, अ, न्यूरोलॉजिकल डिजीजेस जो होते हैं कॉमन हो गई हैं। Found transmitted by one agent to the, to and consisting of abnormal folding of protein. ये क्या होता है कि prions जो होता है, prions जो वायरस है, ये क्या, we can say prions जो होता है ये एक न्यूरोलॉजिकल डिजीज है जो कि ट्रांसमिट होती है one agent and to be abnormal and folding of protein. मतलब वो क्या करता है, एक एजेंट से दूसरे एजेंट में ट्रांसफर होती है। कैसे होती है, इसमें प्रोटीन की फोल्डिंग, फोल्डिंग हो जाती है। We can say protein folding ऐसे होती है जैसे प्रोटीन की एक पार्ट प्रोटीन का एक वो है, फिर इसमें प्रोटीन की ऐसे फोल्डिंग हो जाती है। जैसे आप लोग देखते होंगे स्प्रिंग है, स्प्रिंग को अगर खींचो तो पूरी तरीके से खींच जाती है, लेकिन फिर जब उसे छोड़ो तो क्या कर जाती है, ऐसे फोल्डिंग रूप में हो जाती है। That's why we can say कि एबनॉर्मल प्रोटीन फोल्डिंग दिखाई देती है। The agent is similar in size to the virus. इसका भी एजेंट जो होता है वायरस की तरह होता है। अब viroids का जो एजेंट होता है वो वायरस से भी छोटा होता है। Okay, the agent is called as prions. इसके एजेंट को prions कहते हैं। The most of the notable disease is caused by prions is the spongiform encephalo encephalopathy is commonly called as mad cow disease, mad cow in cattle. ये जो मैड काउ डिजीज है कैटल में पाई जाती है, इनसे बहुत ही ज्यादा ये कॉमन देखने के लिए ये कैटल से जो ट्रांसफर होती है ह्यूमंस में, जब ये कैटल से ह्यूमन में ट्रांसफर एनालॉगस के वेरिएंट होता है इसका C R Jacob disease in human, और ये ह्यूमंस में जब ट्रांसफर हो जाती है तो इसे C R C R Jacob disease कहते हैं। ओके, नेक्स्ट आ जाते हैं, ये हमारा क्लियर हो गया। हमारा यहीं पे जो हमारा चैप्टर सेकंड था उसका यहीं पे हम लोग बाइंड अप करते हैं, और जो प्लांटी किंगडम है और एनिमेलिया किंगडम उसको डिटेल में हम स्टडी करेंगे। ओके, नेक्स्ट हमारा जो चैप्टर है किंगडम प्लांटी, उसमें इसके बाद किंगडम एनिमेलिया है, उसमें हम लोग इन दोनों चैप्टर जो किंगडम है इनको हम लोग क्लियर करेंगे। इसमें हम लोग चैप्टर सेकंड biological_classification में हम लोग यहीं पे बाइंड करते हैं। इसके अब हम लोग एक्सरसाइज पार्ट वाले एक्सरसाइज पार्ट करेंगे, क्वेश्चन आंसर जो ऑप्शनल होंगे, और जो बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं, जैसे एन सी सॉरी नीट में पूछा गया है, सी you set में भी पूछा गया है। ये जो ऐसे एग्जाम होते रहते हैं जैसे टेट हुआ और इसके बाद सी टेट हुआ और जैसे कि टीजीटी पीजीटी वगैरह हुआ, इसमें जो ये नॉर्मल पूछे जाने वाले क्वेश्चन है इस हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में करेंगे। ओके, नेक्स्ट स्लाइड मतलब नेक्स्ट जब हम लोग ये वीडियो बनाएंगे तो उसमें हम लोग ऐड करते चलेंगे। तो यही इसके बाद जब क्वेश्चन आंसर हो जाएगा तो हमारा ये जो चैप्टर है चैप्टर सेकंड जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो हम लोग स्टार्ट कर, करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में, डे देखते हैं, स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन आंसर। ओके, तब तक के लिए bye bye, have a good day. और मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ओके, और जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्लीज उसके कमेंट किया कीजिए। Bye bye.